हेलो दोस्तों, welcome to the VidyaGyan Pathsala. VidyaGyan Pathsala में आपका स्वागत है। कैसे हो बच्चों? आशा करता हूँ अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। क्योंकि क्या है, अब तो और अच्छी पढ़ाई होनी चाहिए आपकी, क्योंकि 18 दिसंबर को आपका क्या है, पेपर है विद्या ज्ञान प्रारंभिक परीक्षा का। यदि इस समय आपकी अच्छी पढ़ाई नहीं चलेगी तो क्या है, दिक्कत में आ सकते हो, ठीक है ना। तो इस समय आपकी पढ़ाई है जो बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। और साथ के साथ हमने क्या है, एक मैथ की सीरीज़ चलाई है, जिसमें क्या हम डेली क्या है इतने अच्छे कंटेंट के साथ क्वेश्चन लेके आते हैं। आज का जो क्वेश्चन है इतना अच्छे कंटेंट के हैं हमारे कि आपके पेपर में हूबहू मिल सकते हैं। अब अगर इस तरीके के नहीं मिले तो यदि ये क्वेश्चन नहीं मिले तो क्या है, इस तरीके के क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं, ठीक है ना। और इस तरीके के ही क्वेश्चन जैसे मैंने आज जो हमने पेपर सेट किया है, जो हमने क्वेश्चन सेट किए हैं, इसमें क्या है, इस तरीके से क्वेश्चन सेट किए हैं कि जो हमारे विद्याज्ञान पाठ, विद्याज्ञान क्या है, जो प्रारंभिक परीक्षा होती है उसमें आते हैं, आ रहा है समझ में ना। तो इस तरीके से हमने क्या है आज क्वेश्चन सेट किए हैं। यदि इन क्वेश्चनों को आप कर लोगे तो वास्तव में क्या है, बहुत अच्छे नंबर गेन करोगे मैथ में, ठीक है ना। और मैं इस तरीके से आपको समझाऊंगा कि क्या है, जैसे कोई क्वेश्चन इसके टाइप का और आ जाए तो वो क्वेश्चन भी क्या है तुम कर सकते हो, ठीक है ना। तो विद्या ज्ञान के लिए जो भी हमने मैथ का पेपर सेट किया है वो इतना बहुत अच्छे तरीके से किया है। तो देखते हैं, इसमें हमारा पहला क्वेश्चन दे रखा है इक्कीसवां क्वेश्चन। मतलब क्या है, वैसे क्वेश्चन क्वेश्चन है जो हमारे उनके नंबर आगे पीछे है, ठीक है ना। आपको क्वेश्चन करने से मतलब है कि कौन सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखते हैं हम, पहला क्वेश्चन दे रखा है, ये इक्कीसवां क्वेश्चन दे रखा है, आरती ने दो अंकों वाली दो संख्याओं को जोड़ा। यानी कि क्या है, कोई लड़की आरती है, उसने क्या किया, दो अंकों वाली दो संख्याओं को जोड़ा है। नीचे दी गई संख्याओं में से उस जोड़ को उचित उत्तर क्या हो सकता है। यानी कि दो, तो हमें पता होना चाहिए कि हमारा जो नंबर है वो क्या होना चाहिए। यानी कोई लड़की है आरती, उसने क्या किया है, दो अंकों वाली दो संख्याओं को जोड़ा है, फिर बताना है हमारे लिए कि उसका उत्तर क्या हो सकता है। तो देखो, सबसे छोटी दो अंकों की संख्या क्या होती है हमारी, दस होती है। तो यदि हम क्या है सबसे छोटी से छोटी संख्या जोड़ें तो क्या दस और दस कितना आएगा, बीस, ठीक है ना। इससे छोटा नंबर नहीं हो सकता हमारा। और यदि हम क्या है दो अंकों वाली बड़ी से बड़ी संख्या जोड़ें तो क्या हो जाएगा, निन्यानवे। यदि इस निन्यानवे को जोड़ें तो कितना हो जाएगा, नौ और नौ अट्ठारह, नौ और नौ अठारह और एक उन्नीस, यानी कि एक सौ छियानवे। एक सौ छियानवे से तो क्या होना चाहिए, छोटा नंबर होना चाहिए, और बीस से क्या होना चाहिए, बड़ा नंबर होना चाहिए। ऐसा नंबर दो अंकों वाला जो टोटल होगा वो क्या होगा, बीस से तो बड़ा और एक सौ छियानवे से छोटा। तो पहले तो यही देखो, देखो ये जो सत्रह नंबर है वो हमारा क्या है, बीस से छोटा है, इसलिए ये हो नहीं सकता, क्योंकि हमारा जो दो नंबर का दो जो जोड़ बनेगा वो क्या बनेगा, बीस से बड़ा बनेगा। फिर इधर देखते हैं, ये दो सौ उन्नीस दे रखा है, दो सौ उन्नीस क्या है हमारा, एक सौ छियानवे से बड़ा है, तो ये नहीं हो सकता, ठीक है ना।
इधर हमारा क्या है, एक सौ निन्यानवे है, ये एक सौ निन्यानवे भी क्या है हमारा एक सौ छियानवे से बड़ा है, तो ये भी नहीं हो सकता, सॉरी ये जोड़ने में थोड़ा गलत हो गया, नौ और नौ कितना हो जाएगा अठारह, कितना हो गया अठारह, एक सौ अट्ठानवे, ठीक है ना। तो एक सौ अट्ठानवे से ये भी क्या है हमारा छोटा नंबर है, सॉरी बड़ा नंबर है, तो ये भी नहीं हो सकता। अब बचा कौन सा, एक सौ उन्यासी, तो हमारा राइट आंसर कौन सा हो जाएगा एक सौ उन्यासी, ठीक है ना। अब इस तरीके का कोई और क्वेश्चन आए तो आप कर सकते हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि तीन बच्चों ने चार सौ सोलह तीस को नीचे दिखाए गए तरीके से रखकर जोड़ा है, यानी कि नीचे दे रखे हमारे पहला तरीका एक कबीर है उसने इस तरीके से जोड़ा है, कर्ण है उसने इस तरीके से जोड़ा है, और जो सफ़ी है उसने क्या है इस तरीके से इसके लिए जोड़ा है। यानी तीन बच्चे हैं, इन्होंने दो नंबर दिए गए हैं कि चार सौ सोलह और तीस को जोड़ के दिखाओ, तो उन्होंने कहा अलग अलग तरीकों से इनको जोड़े हैं। तो देखते हैं कौन की, अब फिर पूछ रहा है इसमें किस इनमें से किसके तरीके से बिल्कुल सही उत्तर मिलेगा, यानी किसके तरीके से इसमें सही उत्तर मिलेगा। तो देखते हैं पहला किस तरीके से, देखो तीस ऊपर लिखा है, चार सौ सोलह नीचे लिखा है, बिल्कुल सही तरीके से लिखा है इसने, इसका राइट आंसर माना जाएगा, ठीक है ना, ये सही जोड़ का आएगा। दूसरा क्या है, कर्ण है, कर्ण ने चार सौ सोलह ऊपर लिख लिया, तीस नीचे लिख लिया, ठीक है ना, बिल्कुल सही तरीके से लिखा है, यानी कि इकाई के नीचे इकाई और दहाई के नीचे दहाई लिखा है, बिल्कुल सही किया है। लेकिन जो सफ़ी है इसने गलत लिख दिया, क्योंकि इकाई का अंक इसमें क्या है, तीस में इकाई का अंक जीरो है, लेकिन इसी इसने क्या कर दिया, जीरो क्या कर दिया, दहाई के स्थान पर लगा दिया, तो इसलिए क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो इसमें कौन कौन सही है, एक कबीर सही है और एक कर्ण सही है। तो हमारा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, कबीर और कर्ण का कौन सा है हमारे पास में है, बी ऑप्शन, कबीर और कर्ण। तो हमारा आंसर कौन सा राइट हो जाएगा, बी ऑप्शन हमारा क्या है राइट हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, ये दे रखा है हमारे लिए, उदय, उदय कमला और मीरा, उदय कमला और मीरा एक वृत्त पर अलग अलग बिंदुओं से शुरू करती हैं, ठीक है ना। एक वृत्त पर क्या है वो घूमना शुरू करते हैं और वृत्त के मध्य में, और वृत्त के मध्य में एक गेंद उठाकर वृत्त के दूसरे बिंदु पर जाते हैं। नंबर एक, ये दे रखा है सबसे पहले, सबसे पहले उदय गेंद उठाता है और वृत्त के दूसरे बिंदु पर जाता है। फिर है कमला उसी वृत्त के उसी बिंदु पर क्या है शुरू करके दूसरी गेंद उठाती है और सामने वाले बिंदु पर जाती है। यानी कि सभी के तरीके दे रखे हैं वो किस किस तरीके से गेंद उठा के जाती है। तो देखो उदय ये जाता है और इस बिंदु पर आ गया, यानी क्या है पूरी ये त्रिज्या और ये त्रिज्या, पूरी दो त्रिज्या ये चला है ये, ठीक है ना। दूसरा है कमला, कमला क्या है ये त्रिज्या और ये त्रिज्या, इसने भी क्या है पूरा किया है, ये भी बराबर चला है इसके। दूसरी तीसरी क्या है मीरा, मीरा यहाँ से गई और यहीं से वापस आ गई, ये भी दो त्रिज्याओं के बराबर चली है, ठीक है ना। केंद्र से और परिधि तक की जो दूरी होती है वो क्या कहलाती है हमारी त्रिज्या कहलाती है। ये है इसका केंद्र और ये है क्या है इसकी परिधि। तो केंद्र से परिधि तक की दूरी क्या कहलाती है हमारी त्रिज्या कहलाती है। तो यहाँ से क्या है, केंद्र से और परिधि तक चला है एक त्रिज्या और एक त्रिज्या, ये दो त्रिज्या के बराबर चला है, ये भी एक त्रिज्या यहाँ से यहाँ तक और एक त्रिज्या यहाँ से यहाँ तक दो त्रिज्याओं के बराबर चला है, और ये भी यहाँ से चला और वापस आ गया, यानी दो त्रिज्याओं के बराबर ये भी चला है। तो तीनों बच्चे क्या है जो चले हैं वो क्या है दो दो त्रिज्याओं के बराबर चले हैं, अर्थात क्या है तीनों बच्चे बराबर चले हैं। तो हमारा ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, यानी तीनों रास्तों की लंबाई क्या है बराबर है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा है हमारे लिए, यह है अलमास के पास एक लड़का है अलमास, अलमास के पास एक बोतल है जिसे पूरी भरने पर, जिसे पूरी भरने पर उसमें आठ मिलीलीटर दवाई आती है, ठीक है ना। यदि उस बोतल को पूरा भरा जाए तो कितनी दवाई आती है, उसमें आठ मिलीलीटर दवाई आती है। अभी इस बोतल का तीन बटे चार हिस्सा भरा हुआ है, तो बोतल में कितनी दवाई है, यानी कि टोटल मिला के उसमें आठ मिलीलीटर दवाई आती है। इसका यानी का का मतलब गुणा लगाएंगे, तीन बटे चार हिस्सा भरा हुआ है, ठीक है ना, आठ का तीन बटे चार हिस्सा भरा हुआ है। तो वो पूछ रहा है कितने मिलीलीटर इसमें दवाई है, तो इसे हम सॉल्व कर लेंगे। देखो चार दूनी आठ, ठीक है, और दो और तीन बचा, बीच में गुणा के चिन्ह है, तो दो और तीन गुणा करो कितना आ जाएगा छः। तो अभी इसमें छः मिलीलीटर क्या है दवाई भरी हुई है। तो ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा हमारा, हमारा ऑप्शन राइट हो जाएगा सी, यानी कि छः मिलीलीटर, ठीक है ना। इसी तरीके से यदि और क्वेश्चन आ जाए तो आप इसी तरीके से लगाना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा है हमारे लिए सात हजार छः इकाई और चार सैकड़ा, इसे प्लस करोगे तो कितना आएगा। तो देखो इस तरीके के क्वेश्चनों को हम कैसे करते हैं। जब सात हजार बोल रहा है तो सात के पास में हजार में कितने जीरो होते हैं हमारे, तीन जीरो, तो इसलिए क्या है इसे ऐसे लिखेंगे सात हजार। फिर बोला है छः इकाई और चार सैकड़ा, चार पहले इसे देख लेते हैं चार सैकड़े वाले को, चार लिखा है फिर सैकड़ा, सैकड़ा में कितने अंक होते हैं, जीरो होते हैं हमारे सौ, ठीक है, तो ये चार सौ। फिर छः इकाई, छः इकाई का मतलब छः में एक से गुणा करोगे यानी कि छः इकाई में एक अंक, तो ये इन सभी को जोड़ लो, जोड़ो कितना आएगा छः, ठीक है ना, इन्हें जोड़ोगे तो कितना आएगा छः, इन्हें जोड़ोगे तो कितना आएगा जीरो, इन्हें जोड़ोगे कितना आएगा चार, और इन्हें जोड़ोगे तो सात, ठीक है ना। तो ये हमारा बना सात हज़ार चार सौ छः, कितना बन गया सात हज़ार चार सौ छः। इसी तरीके से यदि और भी क्वेश्चन आ जाए, नंबर चेंज करके दे दे, तो आपको ऐसे ही जोड़ना है, यानी कि हज़ार बोले सात हज़ार बोले तो इसमें क्या है सात हज़ार से गुणा कर लेना, इकाई बोले तो इकाई से गुणा करना, ठीक है ना, यानी छः कम छः आ गया था हमारा। अगर सैकड़ा बोले तो सौ से गुणा, यानी चार सौ बनाता ही हमारा। तो टोटल मिला कितना है सात हज़ार चार सौ छः। ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा हमारा सात हज़ार चार सौ छः, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा हमारा ए सही हो जाएगा बिल्कुल, ठीक है।
और यदि क्या है आपको और कोई दिक्कत आती है, जैसे सवाल में बता रहा हूँ कि ये हमारे लिए दिक्कत आई तो आप बता सकते हो कमेंट बॉक्स में, ठीक है ना। और यदि अच्छा लगता है तो लाइक भी करें और क्या है सब्सक्राइब कर, कर लें चैनल के लिए। टाइम टाइम पर आपके लिए क्या है जो सवाल है हम कराए कराते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको आता रहेगा, जिससे यदि आप क्या है सब्सक्राइब कर लोगे तो क्या है नोटिफिकेशन सबसे पहले आएगा और सबसे पहले क्या है आपके लिए जानकारी मिलेगी, क्योंकि आपको जो पेपर है 18 दिसंबर को बहुत ज़्यादा नज़दीक पेपर है, तो इसीलिए मैं क्या है बहुत ही अच्छे कंटेंट वाले क्या है सवाल आपके लिए ला रहा हूँ जो क्या है आपको फंसे, और उसी तरीके से मैं आपको सॉल्व करा रहा हूँ कि इसी इसके तरह और भी क्वेश्चन आ जाए तो तुम कर सको इसके लिए, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा ये इस तरीके से हमें एक क्वेश्चन दे रखा है कि एक वर्गाकार कागज पर सीधी रेखा बनाकर उसे दो हिस्से में काट दिया गया है, उसका एक हिस्सा नीचे दिखाया गया है। उसका एक हिस्सा कहाँ दिखाया गया है? नीचे दिखाया गया है, यानी कि ये है, ये ये आकृति है। मैंने वैसे तो ये, ये इस तरीके से होना चाहिए था, लेकिन ये हिस्सा क्या है इसका काट दिया गया है। ये हिस्सा क्या कर दिया, काट दिया गया है। तो वो यही पूछ रहा है कि कटा हुआ हिस्सा कौन सा हो सकता है। तो देखते हैं हम, यदि इस तरीके से तो हो नहीं सकता, पहली वाली दूसरी वाली आकृति ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि ये सीधा सीधा ट्रायंगल बन रहा है। ये क्या है, ये वाली भुजा ये इस भुजा से क्या है बड़ी बन रही है, तो ये भी नहीं हो सकता, ठीक ना। ये भुजा क्या है, ये इस भुजा से छोटी बन रही है क्योंकि ये थोड़ा सा हिस्सा बचा हुआ है, इसलिए क्या है इससे छोटी होनी चाहिए और वो भी है ही। तो ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा हमारा, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, राम ने 250 ग्राम गाजर 8 रुपए में खरीदी, यानी कि राम है उसने 250 ग्राम गाजर 8 रुपए में खरीदी है। 1 किलोग्राम गाजर की कीमत क्या होगी? तो देखते हैं हम, हमें याद करना है कि 1 किलोग्राम गाजर, अच्छा आपको पता है कि इसमें देख हमारे लिए ज़रूरत पड़ेगी कि 1 किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि 1 किलोग्राम में 1000 ग्राम होते हैं, ठीक है ना। तो 1 किलोग्राम को हम क्या भी लिख सकते हैं, 1000 ग्राम भी लिख सकते हैं, ठीक है ना, ये आपको पता होना चाहिए। तो देखते हैं, हमें बोला है 250 ग्राम, 250 ग्राम गाजर कितने की है, 8 रुपए की। तो 1 ग्राम गाजर कितने की होंगी, आठ बटे दो सौ पचास की। 8 ग्राम कितने की होंगी, यानी कि जो वाला जो अंक होता है वो बटे में आ जाता है एक के निकालने के लिए। तो 1 ग्राम गाजर कितने के होंगे, आठ बटे दो सौ पचास की। उसके बाद हमसे पूछ रहा है 1 किलोग्राम, 1 किलोग्राम का मतलब 1000 ग्राम, हमने पहले ही चेंज कर लिया था इसके लिए, ठीक है ना। अब इसे सॉल्व कर लो, काटते हैं, ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, बचा कितना ऊपर 100, और यहाँ का अपना पच्चीस, पच्चीस से भाग करोगे तो पच्चीस चौक सौ, ठीक है ना। तो एक तो आठ बचा ऊपर और एक चार बचा, नीचे तो कुछ बचा नहीं, सब कट गया। तो आठ और चार की जब गुणा करोगे तो कितना आएगा, आठ चौक बत्तीस, कितना आएगा, आठ चौक बत्तीस। तो हमारा जो आंसर बनेगा वो कौन सा सही हो जाएगा, डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। अगर इतने पे भी आपको कोई क्या है दिक्कत आई है सवाल में, ठीक है ना, तो हमें क्या कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं कल और क्या है सही तरीके से अगले सवाल में बता सकता हूँ, ठीक है ना, सही तरीके से। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला है पच्चीस गुणा दो सौ गुणा चार दे रखा है हमारे लिए, एक पच्चीस गुणा दो सौ और गुणा चार और बराबर दे रखा है सौ, और यहाँ खाली स्थान पर क्या आएगा ये बताना है हमारे लिए। तो देखो एक ये सौ नंबर दे रखा है, इसका मतलब ये है पच्चीस और चार की गुणा करोगे कितना हो गया सौ, पच्चीस चौक सौ, तो सौ तो बन गया हमारा। अब बचा क्या दो सौ, तो देख लो कौन से ऑप्शन में दो सौ बन रहा है, देखते हैं। पच्चीस चौक सौ, यहाँ तो गलत है, दो सौ बनना चाहिए। पच्चीस दूनी पचास और पचास चौक दो सौ, ठीक है ना, ये वाला ही ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि हमें यही देखना था कि दो सौ कौन से बनना है, ठीक है ना, तो बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन ये दे रखा है कि प्रिया के पास कुछ कंचे हैं, उनमें से एक बटे चार कंचे नीले हैं। अगर नीले रंग के कंचों की संख्या तीन है तो उसके पास कुल कितने कंचे हैं, ठीक है ना। ये दे रखा है मान लिया कि प्रिया के पास कुछ कंचे हैं, हमें पता नहीं क्या कितने कंचे हैं, बोला कुछ कंचे हैं, उनमें से एक बटे चार नीले हैं। अगर नीले रंग के कंचों की संख्या तीन है तो उसके पास कुल कितने कंचे हैं, ये हमें ज्ञात करना है, ठीक है। तो इस तरीके के सवालों में देखो क्या करते हैं, जो हमारे लिए बोल रखा है कि इतने कंचे हैं, यानी कि नीले रंग के कितने कंचे हैं, तीन, तो इसी में हमें क्या कर देना है, जो भिन्न दे रखी है कंचों की संख्या यानी एक बटे चार है, उसका पलट के गुणा कर देंगे, यानी एक बटे चार का चार बटे एक करके गुणा कर देना है आपको, ठीक है ना। तो एक से तो भाग करो, कोई फर्क नहीं पड़ने का, ठीक है ना। क्या बचा, तीन और चार, तीन और चार, तीन और चार ही गुणा करोगे कितना हो जाए, तीन चौक बारह। तो ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा हमारा, बारह, उसके पास बारह कंचे हैं, ठीक है। इसी तरीके से और भी सवाल आते हैं आपके लिए, तो ऐसे ही करने हैं, ठीक है ना। इसी के बाद क्या है, किसी भी चीज़ का क्या है कुछ पार्ट दे रखा है तो उसे पलट के गुणा कर देना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, इनमें से तारा के द्वारा कहा गया कौन सा कथन सही है, ठीक है ना। एक तारा लड़की है, उसने कहा है, अलग अलग कथन कहे हैं। एक ने कहा है कि ये आयत है, तो बिल्कुल सही कह रही है तारा, ये आयत ही है, क्योंकि आम आयत में क्या रहता है, आमने सामने की भुजा क्या है आपस में बराबर होती है, तो बिल्कुल सही है। दूसरा कह रही है तारा कि ये एक वर्ग है, तो बिल्कुल सही बात है, वर्ग में क्या होता है सभी भुजाएं बराबर होती हैं। फिर तीसरी कह रही है ये त्रिभुज है, तो ये भी सही बात कह रही है, त्रिभुज तीन भुजाओं से मिलकर बना होता है, ठीक है ना। तो ये क्या है, तारा तीनों वाक्य क्या है सही कह रही है, तो हम क्या है हमारा जो ऑप्शन हो जाएगा वो डी सही हो जाएगा, यानी तारा कावी का वाली बात भी सही कह रही है, खा वाली और गा वाली भी क्या है सही बात कह रही है, ठीक है ना। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, देखो, एक हवाई जहाज में एक व्यक्ति 20 किलोग्राम सामान ले जाने की अनुमति है, यानी कि एक व्यक्ति को एक हवाई जहाज में कितना सामान ले जाने की अनुमति है, 20 किलोग्राम सामान ले जाने की अनुमति है। 20 किलोग्राम से यदि अधिक ले जाता है वो, तो उस पर क्या है, 70 रुपये लिए जाते हैं, ठीक है ना। यदि एक किलोग्राम के लिए कितने रुपए लिए जाते हैं, 20 किलोग्राम से अधिक ले जाता है तो प्रति किलोग्राम के हिसाब से 70 रुपये लिए जाते हैं, ठीक है ना, यानी एक किलोग्राम के 70 रुपये। तो बोला है अनीता के सामान का वजन 25 किलोग्राम है, अनीता जा रही है उसमें हवाई जहाज में, तो उसका जो वजन है टोटल वो कितना है, 25 किलोग्राम है। तो अतिरिक्त सामान ले जाने के लिए उसे कितने रुपए और देने पड़ेंगे। तो हमें देखो 20 किलोग्राम ले जाना है, लेकिन अनीता ले कितना जा रही है, 25 ले जा रही है, कितना ज़्यादा ले जा रही है, 5 ले जा रही है। तो एक किलोग्राम पर 70 रुपये, तो 5 किलोग्राम पर कितने रुपए एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे उसके लिए, गुणा करते हैं हम, पाँच सत्ते पैंतीस और एक ये जीरो, यानी कि 350 रुपये उसे एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। तो ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा हमारा, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बत्तीसवां क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में कौन सी आकृति में भिन्न छायांकित है जो कि ऊपर दी गई आकृति में, यानी बताना हमें कि ऊपर जो आकृति दे रखी है इसकी तरह कौन सी भिन्न नीचे है। तो देखो ये पूरी भिन्न में क्या है, आधा आधा पार्ट छायांकित है, तो देख लो कौन से उसमें आधा आधा पार्ट छायांकित है। पहले वाले में हमें मिल गया, पहले वाले में क्या है, आधा आधा पार्ट छायांकित है, ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर सही हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा है हमारे लिए, अमन खेलने के लिए बगीचा में जाता है, वह शाम को 7:20 पर खेलना शुरू करता है। बगीचा रात के 8:30 बजे यानी आठ बजकर तीस मिनट पर बंद हो जाता है। बगीचा के बंद होने से पहले अमन वहाँ कितने मिनट तक खेल पाएगा। तो देखो वो पहुँचा कितने बजे है, सात तीस, सात बीस पर, और बगीचा बंद कितने बजे हो जाता है, 8:30 पर, ठीक है। तो हम इसमें से घटा लेंगे, देखते हैं 7:20, ठीक है। तो देखो इसमें से इसे घटाओगे तो कितना बचेगा, 0, 3 में से 2 घटाओ कितना बचेगा, 1, ठीक है ना। और 8 में से 7 घटाओ कितना बचेगा, 1, यानी कि 1 घंटा और 10 मिनट खेल सकता है वो। कितना खेल सकता है वो, 1 घंटा और 10 मिनट। लेकिन ऐसा हमारे पास में कोई ऑप्शन नहीं है 1 घंटा 10 मिनट का, तो हम क्या है सभी को मिनट में बना ले रहे हैं। 1 घंटे का मतलब 60 मिनट प्लस 10 मिनट का मतलब तो है ही 10 मिनट, तो 60 मिनट और 10 मिनट जोड़ोगे तो कितने हो जाएंगे, 70 मिनट। यानी क्या है अमन कितने टाइम खेल सकता है, 70 मिनट, ठीक है ना। तो इस तरीके और भी क्वेश्चन बने तो ऐसे ही आपको करना है। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा हमारा सही, 70 मिनट का कौन सा ऑप्शन है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है ना। कौन सा हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। नीचे एक विभाजन की संक्रिया दी गई है जिसे सही तरीके से हल किया गया है, ये दे रखी है। तो बताओ इस खाली स्थान की जगह क्या आएगा, यानी खाली डिब्बा देखा ये, इसमें बताना है क्या आएगा। तो देखो हम भाग करके देखते हैं, यहाँ पे छः एकम छः, ठीक है ना, छः आ जाएगा, कुछ नहीं बचा। अब यहाँ पे जो अंक दे रखा है मतलब ये बताना है कौन सा अंक आएगा। यदि हमारा देखो मान के चलो अंक हमने लगा दिया जीरो, जीरो लगा दिया तो जीरो से तो बनेगा नहीं, क्योंकि जीरो हो जाएगा तो जीरो छः हो जाएगा, नहीं बनेगा। यदि हम एक लगा रहे हैं, ठीक है ना, तो एक से भी नहीं बनेगा, क्योंकि क्या है हमारा सोलह हो जाएगा तो छः दूनी बारह कटना चाहिए। तीन लगा रहे हैं हम, ठीक है ना, तो कितना हो जाएगा, तीन लगाने के पश्चात यदि हम तीन लगा रहे हैं यहाँ पे तो कितना हो जाएगा छत्तीस और छः छंग छत्तीस, और ना जाने का एक सुपर लगेगा इसमें, तो ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा हमारा, तीसरा ही ऑप्शन क्या है राइट हो जाएगा, यानी कि तीन आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है वो कि दुर्गा, सौम्या और सुदर्शन ने कागज पर नीचे दिखाए गए आकार बनाए गए हैं, यानी कुछ आकार इसने क्या है, दुर्गा ने ये आकार बनाया है, सौम्या ने ये आकार बनाया है और सुदर्शन ने ये वाला आकार बनाया है। कौन सा आकार सिर्फ सीधी रेखाओं से बनाया गया है? तो देखो सीधी रेखा इस तरीके से होती है, इस तरीके से होती है, इस तरीके से होती है, इस तरीके से, इस तरीके, यानी कि क्या है, चलें तो सीधी, ठीक है, लेकिन इस तरह मुड़ी हुई इस तरीके से ना चलें। तो एक तो ये भी सही है और ये भी सही है, ये सीधी रेखाओं से बनी हुई है, यानी सौम्या और सुदर्शन का क्या है सही हो जाएगा। तो देख लो सौम्या और सुदर्शन कौन से में है, तो हमारा सौम्या और सुदर्शन, ठीक है ना, तो कौन सा हो जाएगा, सी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, सौम्या, सौम्या और सुदर्शन। ठीक है, अगला क्वेश्चन। तो इसी तरीके से हमारे क्या है, ये आज के क्या है जो भी क्वेश्चन हम लेकर आए थे बहुत ही अच्छे कंटेंट के साथ लेकर आए हैं। और यदि सीरीज ये आपको क्या है अच्छी लग रही है तो इसे क्या है लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है ना। और यदि आगे भी इस तरीके की सीरीज, इसी यही सीरीज क्या है, जैसे अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको क्या है पसंद आ रहे हैं ये क्वेश्चन, और इतने अच्छे कंटेंट के साथ लेकर आया हूँ मैं, और अच्छे अच्छे तरीके से समझा रहा हूँ आपके लिए कि यदि इस तरीके के क्वेश्चन आएंगे तो आप पक्का करके ले जाएंगे, ठीक है ना, और आपका क्या सिलेक्शन पक्का होगा, ठीक है ना। तो आप क्या है इसे लाइक करें, शेयर करें, ठीक है। तो यदि ये सीरीज आगे जारी रखवाना चाहते हैं तो इसको कमेंट बॉक्स में हमें बता दें, ठीक है ना, वरना क्या है हम इसे बंद कर देंगे, ठीक है। Thank you बच्चों।